हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल कुमार रवि आप सभी को RK Ravi vlogs में स्वागत करता हूं। तो चलिए हम लोग आज करेंगे एग्जाम के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो time and distance से संबंधित है और औसत चाल से कुछ संबंधित क्वेश्चन होते हैं, उसे आज हम लोग देखेंगे। औसत चाल से संबंधित होते हैं। इसमें दिया आपको दिया रहेगा, दो चाल दिया जाएगा या तीन चाल दिया जाएगा, एक इस तरह मतलब यहाँ पे दिया जाएगा एक किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा चाल दिया जाएगा बी किलोमीटर प्रति घंटा और सी किलोमीटर प्रति घंटा, इस तरह से दिया जाएगा। तो पहले हम लोग देखेंगे दो चाल वाले को। तो दो चाल वाले के औसत चाल होता है दो, दो चाल वाले के औसत चाल बराबर होता है, औसत चाल बराबर टू इंटू चाल ए चाल बी बटे चाल ए प्लस चाल बी, ये दो चाल वाले के लिए हो गया। और तीन चाल वाले के लिए होता है औसत चाल बराबर होता है, औसत चाल बराबर होता है, औसत चाल बराबर होता है थ्री इंटू चाल ए चाल बी चाल सी, इस तरह से होता है। बटे में चाल, चाल ए इंटू चाल बी प्लस चाल बी इंटू चाल सी प्लस चाल ए चाल ए इंटू चाल सी, इस तरह से होता है। इसी पे सारा क्वेश्चन औसत चाल का बन जाएगा। और ये, ये सिर्फ जो औसत चाल होगा जो जिसका सामान्य दूरी होगा, सामान्य, सामान्य दूरी, सामान्य दूरी होगा, वही क्वेश्चन इस पे बनेगा। और अलग-अलग, अलग-अलग दूरी के लिए उसके लिए अलग, कंसेप्ट होता है, तो उसे हम लोग अगले बार देखेंगे। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर हम चैनल को, चैनल पर पहला बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक और एक कमेंट कर दीजिएगा। तो फाइनली हम लोग आ गए हैं क्वेश्चन पे। तो चलिए क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है एक आदमी किसी स्थान को चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है, वह साइकिल से सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से लौटता है, उसकी पूरी यात्रा की औसत चाल क्या होगी? यहाँ पे हम लोग को दो चाल दिया गया है, दो चाल दिया गया है, एक फोर किलोमीटर प्रति घंटा और एक सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। तो दो चाल के लिए हम लोग एक फॉर्मूला लिखे थे, औसत चाल बराबर औसत औसत चाल बराबर टू इंटू चाल ए इंटू चाल बी बटे चाल ए प्लस चाल बी। तो इसी पे हम लोग बैठा लेंगे। तो टू इंटू चार गुने सोलह पल सोलह बटे चार प्लस सोलह। तो इसे नीचे वालों को पहले हम लोग जोड़ लेंगे। तो टू इंटू चार गुने सोलह नीचे बीस हो जाएगा। तो ये जीरो से जीरो सॉरी दो से दो कट जाएगा, नीचे बच जाएगा, बाकी बच जाएगा कितना, सोलह चौके चौंसठ, सोलह चौके चौंसठ, नीचे कितना हो जाएगा दस। तो इस तरह से दस यानी आंसर हो जाएगा कितना, सिक्स पॉइंट फोर किलोमीटर प्रति घंटा। तो ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो हम लोग आ गए हैं दूसरे क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। एक मोटर चालक 150 किलोमीटर दूरी पर स्थित एक स्थान के लिए 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है तथा वापसी में वापसी में 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से लौटता है। उसकी संपूर्ण यात्रा की औसत गति क्या होगा? तो इसमें भी दो चाल दिया गया है और जो संपूर्ण यात्रा यानी 150 किलोमीटर इतना ही दूरी आवागमन इनका हुआ है। तो इसमें भी चाल, दो चाल दिया गया है, एक 50 किलोमीटर 50 किलोमीटर प्रति घंटा और एक 30 किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम लोग दो चाल के लिए क्या फॉर्मूला पढ़े थे, औसत चाल बराबर औसत औसत चाल बराबर औसत चाल बराबर टू इंटू चाल ए इंटू चाल बी बटे में चाल ए प्लस चाल बी। तो यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट चाल यानी टू इंटू पचास गुने तीस बटे में चाल ए यानी पचास प्लस तीस, पचास प्लस तीस। तो पहले हम लोग इसे नीचे वाले को जोड़ लेते हैं, पचास दो गुने पचास गुने तीस बटे पचास और तीस अस्सी, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, पच्चीस दूनी पचास, तो यहाँ पर हो जाएगा कितना हो जाएगा पच्चीस या पचहत्तर बटे टू, इसे भी काट लेंगे, तीन दूनी तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, सात दूनी चौदह पॉइंट पाँच दूनी दस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर तीन यानी सी। तो चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन पे। तो चलिए हम लोग आ गए हैं तीसरे क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है रानी मुखर्जी अपने कुल यात्रा मार्ग को तीन समान हिस्सों में विभाजित कर उन्हें क्रमशः चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा और पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करने का निश्चय करती है। तो यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या होगी? तो यहाँ पे तीन चाल दिया गया है, तो हम लोग यानी तीन चाल दिया गया है, एक दिया गया है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, एक दिया गया है तीस किलोमीटर प्रति घंटा, एक दिया गया है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम लोग तीन चाल के लिए औसत चाल क्या पढ़े थे, उसका फॉर्मूला औसत चाल, औसत चाल बराबर थ्री इंटू चाल ए इंटू चाल बी इंटू चाल सी बटे चाल ए बी इंटू प्लस चाल बी सी इंटू प्लस चाल ए सी। तो हमें अब इसे बैठा लेते हैं, इस फॉर्मूला पे पुट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है थ्री इंटू चाल ए कितना है चालीस, चाल बी कितना है तीस, चाल सी कितना है पंद्रह है। उस तरह से नीचे भी बैठा लेंगे। तो चालीस गुने चालीस गुने तीस प्लस तीस गुने पंद्रह, तीस गुने पंद्रह प्लस पंद्रह गुने पंद्रह गुने या चालीस गुने चालीस गुने पंद्रह। तो नीचे वाले को हम लोग गुना कर लेते हैं इसे। तो सबसे पहले ऊपर वाले को उतार लेते हैं, तीन गुने चालीस गुने तीस गुने पंद्रह बटे कितना हो जाएगा चार चार तियारी बारह यानी बारह सौ प्लस प्लस पंती पंद्रह तिया पैंतालीस यानी चार सौ पचास प्लस पंद्रह चौके साठ यानी छः सौ छः सौ। तो चलिए इस यहाँ पे उतार, यहाँ नीचे वाला को जोड़ लेते हैं। तो कितना होगा तीन गुने चालीस गुने तीस गुने पंद्रह गुने, तो इस टोटल को जोड़ने के बाद कितना आता है बाईस सौ पचास। तब इससे हम लोग काट लेंगे, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो। पहले इसे हम लोग पाँच से काटेंगे तो पंतियारी पंद्रह, पंचों के बीस, पंचों के बीस, पचम पच्चीस, पचम पच्चीस, पचम पच्चीस। फिर से तीन से काटेंगे तो तीन एकम तीन, पंतियारी पंद्रह। फिर इसे तीन से काटेंगे तो पाँच, तीन एकम तीन, पचम पंतियारी पंद्रह, पाँच, आठ पाँच चालीस, आठ पाँच चालीस, आठ तियारी चौबीस, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा आंसर। तो आज का क्लास यहाँ पर समाप्त होता है। तो आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा।